हाँ जी, गुड मॉर्निंग। ओके सर, तो सेकंड लेक्चर रियल ऑप्शन। और सर पिछली क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? पिछली क्लास में हमने पढ़ा था पुट ऑप्शन। पुट ऑप्शन नाम देना थोड़ा सा मुश्किल होता है, मतलब समझ में नहीं आता पुट ऑप्शन। तो जो आपके स्टडी मैट में लिखा अबंडनमेंट ऑप्शन चल जाएगा और उसका वैल्यू निकालना सीखा। तो आज की सेकंड क्लास है और अभी मैं बाइनोमियल ख़त्म कर लूँगा, मतलब उसमें मुझे एक टाइमिंग ऑप्शन डिस्कस करना है या कॉल ऑप्शन डिस्कस। सर इसमें कुछ लिखवाओगे? कुछ लिखवाने के लिए नहीं है। ओके, आपके स्टडी मटेरियल में नाम दिया है टाइमिंग ऑप्शन, और वैसे हम इसे बोल सकते हैं कॉल ऑप्शन, टाइमिंग ऑप्शन या कॉल ऑप्शन। ओके, फिर से वही बात रहेगी कि पहले मैं करवाऊंगा एग्जाम्पल, क्योंकि उसके बिना हो नहीं सकता, और एग्जाम्पल के बाद फिर डिसाइड करेंगे। सर टाइमिंग ऑप्शन मतलब, टाइमिंग ऑप्शन मतलब सिंपल सी बात है, किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है, अभी स्टार्ट करें, इलेक्शन है अगले साल, और इलेक्शन में अगर गवर्नमेंट मेरे मुताबिक आती है, वेट कर लो ना यार थोड़ा सा, समझ रहे हो, लगेगा तो करेंगे एक साल बाद, नहीं लगेगा तो नहीं करेंगे। सवाल है अभी कर दे बिना सोचे समझे, जो होगा देखा जाएगा, या थोड़ा सा रुकते हैं, एक साल रुकते हैं और फिर सोचेंगे कि क्या करना है। It means अभी या फिर वेट करें एक साल। ओके, एग्जाम्पल से बात करेंगे, सिंपल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बिल्कुल सिंपल टॉपिक है। ठीक है सर, तो सर एग्जाम्पल हो जाए। यस, एक ही एग्जाम्पल करवाऊंगा इसमें। Example, cost of project. Okay sir, अभी कितना लग रहा है, वही वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर प्रोजेक्ट में पैसा लगाओगे तो 500 लाख रुपया लगेगा, ठीक है। कैश इनफ्लोस।
हर साल आएगा सर कितना आएगा? बिल्कुल सिंपल एग्जांपल ले रहा हूँ, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना चाहता, इसको बिल्कुल आसानी से समझ लीजिए। सर आज अगर प्रोजेक्ट करेंगे तो हमारा अनुमान है साठ लाख रुपए आएगा पर एनम परपेचुअल। परपेचुअल समझते हो सब लोग, यस सर, फॉर एवर। अभी स्टार्ट कीजिए, प्रोजेक्ट में पैसा लगेगा 500 लैक्स, हर साल आएगा 60 लाख रुपए पर एनम परपेचुअल। और weighted average cost of capital जिससे हमको डिस्काउंटिंग करना है वो है 10%। Calculate NPV if project, calculate NPV लिख दो, फिर एक साल बाद की मैं बात कर रहा हूँ। अभी एनपीवी निकालना, एनपीवी निकल सकता है क्या सर? इजीली एनपीवी कैसे निकालते हैं सर? एनपीवी निकालते हैं, एनपीवी इज इक्वल टू होता है पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ, बचपन से जानते हैं। तो सर हर साल कितना आएगा? 60 लाख डिवाइडेड बाय 10% माइनस 500 लाख रुपए लगेगा। तो उस हिसाब से एनपीवी कितना आ गया sir? Sir 600 lakhs minus 500 lakhs, तो टोटल मिलाकर 100 लाख का एनपीवी पॉजिटिव है। तो देख रहे हैं कि यार प्रोजेक्ट अभी स्टार्ट करने में कोई दिक्कत नहीं है, आपको 100 लाख रुपए का पॉजिटिव एनपीवी आ रहा, प्रोजेक्ट शुड बी स्टार्ट। अब मैं आपको और एक बात बता रहा हूँ, अभी तक आधी कहानी थी, अब समझा रहा हूँ। वैसे तो प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए, लेकिन और एक सिचुएशन, एक साल बाद इलेक्शन, एक साल पूरा एक साल मान के चलो तभी डिस्काउंटिंग कर पाओगे। एक साल बाद इलेक्शन है और इलेक्शन में डिपेंड करता है गवर्नमेंट। अगर मैं सोच रहा हूँ कि अगर, अब, अब ध्यान से समझना, अगर गवर्नमेंट पूरे बहुमत से आती है, समझ रहे हो ना आप? यस, जिस गवर्नमेंट की मैं बात सोच रहा हूँ, सर कौन सी गवर्नमेंट की बात पता नहीं, पूरे बहुमत से आती है और वो गवर्नमेंट आ रही है जो मैं सोच रहा था, तो यार ये जो कैश इनफ्लो है ना, कितना दिख रहा है, 60 लाख, ये ज़्यादा आएगा। अच्छा, और अगर मेरे हिसाब से काम नहीं हुआ, मैं जैसा सोच रहा हूँ वैसे नहीं हुआ, गवर्नमेंट स्टेबल नहीं है, पार्ट पार्ट में ठीक है सर, मतलब गवर्नमेंट आपके हिसाब से नहीं, यस, तो उस कंडीशन में जो मैं 60 लाख सोच रहा हूँ मैं बर्बाद भी हो सकता हूँ। ओके, तो डिपेंड किस पे कर रहा है? गवर्नमेंट। सर क्या क्या लग रहा है वो मैं आपको बता सकता हूँ।
तो अब आगे स्टार लगाकर लिखोगे, अब काम की चीज। आफ्टर वन ईयर अगर मैं एक साल रुकता हूँ तो प्रोजेक्ट में उतना ही पैसा लगेगा। मैं मान के चल रहा हूँ प्रोजेक्ट में 500 लैक्स अभी लगाओ, चाहे एक साल बाद लगाओगे तो भी 500 लैक्स लगेगा, लेकिन जो पैसा आएगा कैश इनफ्लो, अगर इकोनॉमी, इकोनॉमी बूम कब होगी डिपेंड करता है गवर्नमेंट पे। अगर इकोनॉमी बूम रही तो मुझे मिलेगा 78 lakh per annum forever. Okay, लेकिन इकोनॉमी स्लगिश रही, स्लगिश मतलब इकोनॉमी रेसेशन रही, रेसेशन भी हो सकता है, डिपेंड करता है गवर्नमेंट कौन सी है। ओके, तो मुझे मिलेगा अगर प्रोजेक्ट में पैसा लगाता हूँ तो, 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 तो thirty six lakh per annum forever, और रिस्क फ्री रेट आठ परसेंट पर एनम और weighted average cost of capital, वही वाला क्वेश्चन का हिस्सा, ऐसा नहीं कि वो अलग है ये अलग है। ओके सर, तो अब मुझे ये डिसाइड करना है, अगर अभी प्रोजेक्ट करता हूँ तो मुझे एनपीवी पॉजिटिव है हंड्रेड लैक्स, अगर मैं रुकता हूँ तो भाई ये भी हो सकता है, तो चलो ना यार रुक कर देखते हैं, सोचते हैं एक साल बाद क्या क्या हो सकता है। अब सोचते हैं, अब सुनना ध्यान से आराम से। सर अभी present value of cash flow कितना है, अब ध्यान से समझना मैं बात क्या कर रहा हूँ। अभी present value of cash inflow कितना है, सिक्स, सिक्स हंड्रेड लैक्स, छह सौ लाख। ओके, तो सर अभी present value of cash inflow है छह सौ लाख। ओके, बाइनोमियल ट्री बना रहा हूँ। और सर फ्यूचर में क्या हो सकता है, फ्यूचर में कैश इनफ्लो ज़्यादा भी आ सकता है, कम भी आ सकता है। ओके सर कितना आ सकता है, तो आ सकता है, कितना आ सकता है, सेवेंटी एट लैक्स आ सकता है, फॉर एवर है, ये एक साल बाद की बात है, तो डिवाइडेड बाय डिस्काउंटिंग करना है, तो सर डिस्काउंटिंग एट परसेंट से होना चाहिए, पर यार ये रिस्क फ्री नहीं है ना यार, थोड़ा सा रिस्क है। तो sir seventy eight divided by W S C से डिस्काउंटिंग कर रहा हूँ, डिस्कस करूँगा आराम से, डिवाइडेड बाय टेन परसेंट, मतलब सर सात सौ अस्सी लाख भी आ सकता है, यस। या फिर Thirty six divided by ten percent, तीन सौ साठ लाख भी आ सकता है। मुझे प्रोजेक्ट में पैसा लगाना पड़ेगा। कब लगाना पड़ेगा सर? एक साल बाद। अब बस इतना बताइए कि अगर सेवेंटी, अगर गौ-, मैं यहाँ एक साल बाद खड़ा हो गया, अब मैं डिसाइड कर रहा हूँ, सुनना बेटे अब काम की बात, मैं सोच रहा हूँ यार मुझे प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है कि नहीं लगाना है, और मुझे पता भी लग गया कि कौन सी गवर्नमेंट आ गई और मेरे हिसाब से आ गई, तो सेवेंटी एट, एट लाख आएगा ही आएगा, यस, तो <coughs> उसका प्रेजेंट वैल्यू लिया तो सात सौ अस्सी लाख। या फिर मैं यहाँ खड़ा हूँ और मुझे मालूम है कि मेरे हिसाब से गवर्नमेंट नहीं आई है, तो सर थर्टी सिक्स लाख आएगा, मतलब प्रेजेंट वैल्यू तीन सौ साठ लाख। और आपको प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगाना सर? प्रोजेक्ट में हमें लगाना है फाइव हंड्रेड लैक्स, एक साल बाद लगाना फाइव हंड्रेड लैक्स। बस मैं आपसे ही पूछ रहा हूं, बिल्कुल सिंपल सी बात है, अगर सेवेंटी एट लाख आ रहा है तो क्या मुझे प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए? यस। और अगर तीन सौ साठ नहीं करना चाहिए? यस। मैं यही कह रहा हूं कि ये जो चीज दिखाई दे रही है है क्या? ये है एक्सरसाइज प्राइस। अगर इससे ऊपर आएगा तो हम प्रोजेक्ट करेंगे, अगर इससे नीचे आएगा तो लैप्स। यही तो है ऑप्शन। ओके सर, तो अगर सर ऊपर आया तो कितने का एनपीवी, एक साल बाद का एनपीवी बताओ सर। सात सौ अस्सी माइनस फाइव हंड्रेड, तो हमारा एनपीवी है दो सौ अस्सी लाख। और सर अगर ये हुआ तो ये हुआ तो हम प्रोजेक्ट करेंगे ही नहीं, माइनस आ नहीं सकता। अगर माइनस में आप लिख रहे हो कि एनपीवी नेगेटिव आएगा, हे भगवान, फिर तो खेल खत्म हो गया, फिर काहे का ऑप्शन। ओके सर, तो ये क्या हुआ, यहां हम करेंगे नहीं, एनपीवी जीरो करेंगे नहीं, लैप्स। सर आईसीएआई ने क्या किया वो मैं समझाऊंगा, धीरे से धीरे से समझाऊंगा कि इंस्टीट्यूट ने क्या किया। ठीक है सर, यहां तक बात समझ में आती है। सर डब्ल्यूएसीसी से क्यों डिस्काउंटिंग किया, ये भी आईसीएआई की एक मिस्टेक है, डब्ल्यूएसीसी से डिस्काउंटिंग नहीं होना चाहिए, पर क्यों कर रहा होगा, उसके पीछे क्या लॉजिक होगा, वो मैं आपको धीरे धीरे डिस्कस करूँ। ओके, ये तो ठीक है सर, समझ में आ गया। अब बस एक ही दिक्कत है, दिक्कत ये है कि पे ऑफ दो सौ अस्सी लाख भी आ सकता है, पे ऑफ जीरो भी आ सकता, इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है और मुझे क्या यूज करना है, risk neutral probability. Okay sir, eight percent का यूज नहीं किया, अभी करूंगा एट परसेंट का, अभी करूंगा मैं। मैं प्लीज, मैं क्या चाह रहा हूं, मैं वो ये चाह रहा हूं कि जो आईसीएआई किया है भाई वैसा हम कर ले। मैं इसमें बहुत ज़्यादा लॉजिक ना डालूं, नहीं तो ना आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे। ओके, तो अब हमें क्या निकालना है, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। ठीक है जी, रिस्क न्यूट्रल।
probability, okay, risk neutral probability. अब रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी में मैंने कहा ना बहुत सारे तरीके से निकाल सकते, पर मैं रिटर्न निकालूँगा कि यार 600 अभी है, 780 तो कितना इससे बढ़ सकता परसेंटेज। ओके, तो रिटर्न अगर क्या होता है इकोनॉमी बूम, इकोनॉमी बूम होता है तो रिटर्न क्या आएगा? तो सर रिटर्न आएगा, निकाल ले एक बार return, seven eight zero minus eight divided by six hundred into hundred, percentage कितना? सात सौ अस्सी माइनस छः सौ डिवाइडेड बाय छः सौ into hundred, sir thirty percent, thirty percent. कुछ बच्चों का मालूम है क्या कहना था? कुछ बच्चों का कहना है सर यहाँ सिक्स हंड्रेड नहीं लिखना चाहिए, कि पैसा तो हम फाइव हंड्रेड लगा रहे हैं। बेटे बात पैसे लग-, लगाने की है ही नहीं, बात यह है कि अगर हमारे पास ऑप्शन ना हो, हम आज की बात करें तो आज प्रेजेंट वैल्यू कितना है सिक्स हंड्रेड लैक्स, एक साल बाद हम शेयर का प्राइस लेते हैं ना यार, आज सिक्स हंड्रेड है, एक साल बाद सेवन एटी हो सकता है, थ्री सिक्सटी हो सकता है, ये होना चाहिए। इंस्टीट्यूट क्या किया वो मैं आपको समझा, वो मैं आपको समझा दूँ। और सर अभी मैं क्या कर रहा हूँ, अभी मैं प्रॉपर कॉन्सेप्ट के हिसाब से काम, रिटर्न अगर इकोनॉमी क्या होता है रिसेशन, ठीक है सर, फिर भी रिटर्न निकाल सकते हैं, कैसे निकालोगे सर? यहाँ तो लॉस हो जाएगा, three sixty minus six hundred divided by six hundred two hundred, check कर लेते हैं, तो three sixty minus six hundred divided by six hundred into answer आ गया माइनस फोर्टी परसेंट। ठीक है, तो मैं रिटर्न किसका निकाल रहा हूँ, बूम वाले का। तो रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी हम काम करें, या फॉर्मूला आपको पता है, तो thirty P plus minus forty one minus P equal, sir equal to ten होगा कि एट होगा? Hundred percent risk free rate ही यूज करोगे, नाम ही तो है रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। और मैं बार बार ये बोल रहा हूँ कि आप रिस्क फ्री रेट ही यूज करोगे, it means risk free rate दिया है और यहाँ एट आएगा। तो सर यहाँ भी एट परसेंट से डिस्काउंट होना चाहिए, होना चाहिए एट परसेंट से, क्यों नहीं किया है आईसीएआई ना, मुझे नहीं मालूम, मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा कि उन्होंने ऐसा क्या सोचकर किया होगा।
तो सर थर्टी पी, ओके, ये तो माइनस हो गया, minus forty plus forty P equal to eight, ठीक है सर, तो ये प्लस हो जाएगा seventy P equal to forty eight, तो P is eight by twenty, तो sir point zero point six eight six, okay, तो सर यहाँ मिल गया ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स और यहाँ आ गया one minus point six point three one four. तो अब निकाल सकते हो, यस, एनपीवी अगर हम वेट करते एक साल sir two eight zero into point six eight six zero into point three one four divided by, क्योंकि आप रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी यूज कर रहे हो तो रिस्क फ्री रेट यूज करना चाहिए डिस्काउंटिंग के लिए, yes, divided by one point eight. Sir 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 doubt है, रुक जाओ रुक जाओ, एक बार लिख लूँ फिर मैं आपको two eight zero into point six eight six divided by one point zero eight, answer आ गया N P V one seventy seven point eight five lakh, one seventy seven point eight. Okay, तो सवाल ये है सर, अगर हम आज ही प्रोजेक्ट करें तो एनपीवी आ रहा है सौ लाख, अगर हम इंतजार करें तो एनपीवी आ रहा है one seventy seven point eight five lakhs. Sir हमको इंतजार करना चाहिए, यस, वेट करना चाहिए। सर इसमें बहुत सारे डाउट्स हैं। पहला डाउट, कभी आप टेन परसेंट ले रहे हो, कभी एट परसेंट, कभी टेन परसेंट, कभी एट परसेंट, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? क्योंकि बाइनोमियल मॉडल है, अगर बाइनोमियल मॉडल है तो हम रिस्क फ्री रेट ही यूज करेंगे, रिस्क फ्री रेट ही यूज करना चाहिए, रिस्क फ्री रेट ही यूज करना चाहिए, ओके। लेकिन आईसी इंस्टीट्यूट का हम मॉड्यूल का जब क्वेश्चन करोगे ना, तो उसने दो रेट दे रखा है, एक दे रखा है weighted average cost of capital और एक दे रखा है रिस्क फ्री रेट, और उन्होंने अलग-अलग जगह पे अलग-अलग किया, तो उसके पीछे क्या उद्देश्य होगा मैं वो डिस्कस कर रहा हूँ।
उनका ये सोचना हो सकता है, सुनोगे कि देखो यहाँ तक तो कुछ बाइनोमियल की बात ही नहीं थी। हाँ, तो एनपीवी निकालते समय तो weighted average cost of capital he use करेंगे, क्योंकि सर ये 60 लाख रिस्की है तो हमें तो weighted average cost of capital he use करना चाहिए। बिल्कुल सही, ठीक है सर। इसलिए यहाँ एनपीवी निकालते समय हमने weighted average cost of capital use किया। सर आप रटवा रहे हो, हाँ भाई मजबूरी है ना यार। ओके, उसके बाद हम आगे चले। अब आगे चले 78 लाख आएगा, ओके ये तो फ्यूचर में आएगा, उसका भी हमको नहीं मालूम, तो थोड़ा रिस्क तो है, इसलिए हमने 10% यूज करके 280 लाख निकाला। और यहाँ भी एनपीवी निकालते समय 10% का यूज किया present value. Risk neutral probability में तो रिस्क फ्री रेट ही यूज करेंगे, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो रिस्क फ्री रेट ही आएगा बस। यहाँ क्योंकि रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी है, इसलिए इस बार जब एनपीवी निकालने गए तो डिस्काउंटिंग जो यूज कर रहा है वो 1.08 यूज किए रिस्क फ्री रेट। हमारे पास ऑप्शन नहीं है, इसको याद करना पड़ेगा। ओके, तो सबसे इंपॉर्टेंट है याद करने वाली बात, सिंपल सी लॉजिक की बात करूं तो मैं पूरी जगह रिस्क फ्री रेट ही यूज करता, अगर सिर्फ, अगर सिर्फ रिस्क फ्री रेट दिया रहता तो। इसलिए कभी डब्ल्यू ए सी सी दिया है, कभी रिस्क फ्री रेट दिया, तो इंस्टीट्यूट ने क्या किया वो मैंने आपको समझा दिया। तो अगर डिसीजन लूं तो हमें वेट करना चाहिए बात। पर आईसीएआई ने इसके अलावा भी इस एग्जाम्पल में बहुत सारी गलती किया। सर प्लीज़ वो भी बता दो, वो बता दूंगा और मैं वैसे ही करवाऊंगा जो क्वेश्चन करवाऊंगा। ठीक है सर, आप बताइए क्या किया उन्होंने। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसको तो इसमें कोई समस्या नहीं है। उन्होंने गड़बड़ी किया आफ्टर 1 ईयर, अगर वेट करते 1 ईयर, क्या गलती किया सर? मैं फिर से बना रहा हूं एज पर आईसीएआई 1 ईयर। और बात किसकी कर रहे हैं? बात कर रहे हैं सर आईसीएआई ने कैसे सोचा। उन्होंने कहा ठीक है जी, उसने भी बाइनोमियल ट्री बनाया, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। बाइनोमियल ट्री में हमने कहा कि यार हमें अभी 600 लाख मिलेगा, एक साल बाद ये भी हो सकता है, 780 भी हो सकता है, 360 भी हो सकता है। इंस्टीट्यूट ने यहाँ ये नहीं लिया, आईसीएआई ने ये लिया कि यार आज हम कितना लगा रहे हैं 500, उन्होंने 500 लाख लिया जो बिल्कुल लॉजिकल नहीं है मेरे हिसाब से, बाकी फिर जस्टिफाइड करना आंसर को तो कोई बात ही नहीं। उन्होंने कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट लिया, ओके, और फिर उन्होंने बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी यहाँ वही लिया, मैं सीधा लिख रहा हूँ 780 लाख, ठीक है, और दूसरा प्रेजेंट वैल्यू कितना आया था हमारा 360 लाख, मैंने सीधा लिखा है ना, आप समझ जाओ। और सर प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगाना है, 500 लाख, तो सर यहाँ तो एनपीवी पॉजिटिव है 280 लाख, ठीक है। और सर यहाँ, यहाँ जीरो आना चाहिए, इंस्टीट्यूट ने इतनी बेवकूफ़ी किया, यहाँ नेगेटिव लिखा है, सर कैसे हो सकता है? यस, मतलब उनका कहना 360 माइनस 500 तो नेगेटिव 140, तो भाई फिर ये ऑप्शन थोड़ी ना हुआ, नेगेटिव 140, ये डेंजर है भाई। नेगेटिव ऑप्शन में कभी नेगेटिव पे ऑफ आता है? उसके बाद रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी में भी अंतर आएगा क्योंकि यहाँ 500 लिखा है। सर कर ही लेते हैं ना, हाँ कर ही लेते हैं, इंस्टीट्यूट जैसा कर लीजिए। तो रिटर्न देख ले कि एक बार मैं आईसीएआई ने जो किया वैसे करवा रहा हूँ यहाँ। तो रिटर्न देख ले क्या, यस, पहले 780 माइनस 500 डिवाइडेड बाय 500 इंटू 100, ओके, और दूसरा क्या हो सकता है, 360 माइनस 500 डिवाइड, डिवाइडेड बाय 500, तो 780 minus 500 divided by 500 into 100, 56%। Okay, 360 minus 500 divided by 500 into 28%, 56 28, मतलब उन्होंने 500 लेकर किया जो मेरी नज़रों में गलत है। अच्छा, फिर उन्होंने क्या किया, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकाला, कैसे निकालते वो तो ठीक है, 56 पी, ओके, प्लस ये माइनस है ना, minus twenty eight one minus P is equal to eight, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इस इक्वेशन में कोई तो sir 56 P minus twenty eight plus twenty eight P is equal to eight, fifty six plus twenty eight, eighty four, eighty four P is twenty eight plus eight, thirty six, तो P is equal to thirty six divided by eighty four.
Point four two eight, four two nine ले लेते हैं, पॉइंट फोर नाइन। तो यहाँ लिखा उन्होंने पॉइंट फोर टू नाइन और यहाँ क्या जाएगा यार, one minus point four two nine, यहाँ आ रहा है पॉइंट फाइव सेवन वन, ठीक है। अब उनके इसके अलावा फिर उन्होंने निकाला एनपीवी, ये भर मुझे पसंद नहीं आया बहुत सारे, sir two eight zero into point four two nine, ठीक है। यहाँ इन्होंने माइनस वन फोर्टी लिखा, जो कि पूरी तरह से कॉन्सेप्ट की धज्जियाँ उड़ा दिया। Five seventy one divided by discounting किससे होगा, वन पॉइंट जीरो एट। ये इससे मैं थोड़ा सहमत हो सकता हूँ, पर ये तो बिल्कुल ही गलत है यार, और ये भी गलत है five hundred. तो two eight zero into point four two nine M plus one four zero minus में into point five seven one M plus M R C divided by one point eight. तो आंसर आ गया N P V thirty seven point zero lakhs. तो हमें क्या करना चाहिए, हमें अभी स्टार्ट कर देना चाहिए, वेट नहीं करना चाहिए। वेट करोगे तो एनपीवी आपका कम आ रहा है, जबकि अभी स्टार्ट करोगे तो एनपीवी। ठीक है जी। मेरा काम क्या है, मेरा काम ये नहीं है कि मैं अपने कॉन्सेप्ट आप पर, समझ गया ना, कि आपको कहूँ कि नहीं सारी दुनिया गलत है मैं सही हूँ, या आईसीएआई गलत है तो प्लीज़ मुझे फॉलो करो। नहीं भाई नहीं, मेरी ड्यूटी है कि मैं आपको वो बता दूँ कि जो इंस्टीट्यूट आपके मॉड्यूल में है और आपके मॉड्यूल में ये है एक्चुअल, और मैंने आपको ये भी बता दिया कि कॉन्सेप्ट एक्चुअल में ये। ठीक है जी। तो क्वेश्चन बनाए, तो चलो क्वेश्चन बनाते हैं सबसे पहले, और क्वेश्चन आपके AFM मॉड्यूल का ही बनाता हूँ। जिन लोगों के पास जो मुझसे क्लास कर रहा है रेगुलर, वो देखोगे क्वेश्चन नंबर टू, चैप्टर है डेरिवेटिव, और उसमें देखोगे page number one zero seven additional question करके लिखा हुआ है डेरिवेटिव का, उसमें क्वेश्चन नंबर टू कर रहे हैं, वो छूटा हुआ था। और सर जो आपसे क्लास नहीं कर रहे हैं, जो यूट्यूब के स्टूडेंट हैं, उनको भी दिक्कत नहीं है। AFM का मॉड्यूल सबके पास होगा नया वाला, उसमें इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स और page number nine point four two, page number nine point four.
आईसीएआई कैसे किया है, कैसे होना चाहिए, ये सब चीज़ मैं एग्जाम्पल में समझा दिया हूँ। इसमें मैं वही करूँगा जो आईसीएआई किया है। सर हमको करना कैसे होगा वैसे एग्जाम में, देखते हैं, शायद इसमें कुछ सुधार कर दे। अगर सुधार नहीं किया तो वही करना जो इंस्टीट्यूट ने किया। सर अगर हम दोनों बना के आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके पास टाइम है तो दोनों बना कर आ जाओ लॉजिक के साथ। पर अभी मैं वही करवाऊंगा इस क्वेश्चन में जो आपके मॉड्यूल में सॉल्यूशन है। ठीक है पढ़े, क्योंकि भाई सुनो, इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि नया क्वेश्चन है और नया क्वेश्चन और यही क्वेश्चन उठाकर दे देगा आपको। ठीक है सर, देखा suppose M I S limited is considering installation of solar electricity generating plant, ठीक है, for light the staff quarter. तो सर इलेक्ट्रिसिटी गवर्नमेंट का यूज कर रहे थे, हाँ, अब हम सोच रहे हैं कि यार खुद का इलेक्ट्रिसिटी प्लांट इंस्टॉल किया जाए। टारगेट क्या है, हमारा जो स्टाफ है उसको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करना है, तो क्यों गवर्नमेंट से खरीदे यार, हमारे ही प्लांट बना लेते हैं। तो सर कितना खर्चा आएगा, कॉस्ट आएगा 2.50 करोड़, और इसकी वजह से सेविंग इन इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस का खर्चा हमें देना नहीं पड़ेगा, और कितना बचेगा तो बोले 21 लाख पर ईयर फॉर एवर। ठीक है, तो एक काम ये हुआ कि 2.5 करोड़ रुपए आज खर्च करो, हर साल 21 लाख रुपए बचाओगे, 21 लाख फॉर एवर, तो देखेंगे कि हमें फायदा है कि नहीं। ठीक है सर, आगे। However with change in government in state, state government के इलेक्शन है, okay, the rate of electricity is subject to change. Sir कब है, एक साल बाद, मान लो इसमें लिखा नहीं है, और एक समस्या है, लिख तो देता कि कब है, लिखा नहीं है, टाइम नहीं बताया, नाम ही है टाइमिंग ऑप्शन, टाइम तो बताना था कि कब स्टेट गवर्नमेंट चेंज होने वाली। However, with the cha-, with change in gor-, government in state, the rate of electricity is subject to change. Accordingly, saving in electricity can be, या तो सेविंग्स 12 लाख हो सकती है या तो सेविंग्स 15 लाख हो सकती है फॉर एवर। सर क्यों भाई, गवर्नमेंट है, हो सकता सब्सिडी दे दे, हो सकता बिजली में छूट दे दे, तो हमारा 35 लाख। सर अगर, अगर सोचते थोड़ा सा, सर गवर्नमेंट अगर इलेक्ट्रिसिटी में का रेट कम कर देगी तो हम अपना प्लांट लगाएंगे क्यों, हमारा ज़्यादा तो सेविंग होगा नहीं, मतलब 12 लाख। सर गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिसिटी में कोई, कोई भी छूट नहीं दिया है, तो भैया अपना ही प्लांट लगा लो, हमारा 35 लाख बचे, और रेट बढ़ा दिया, ये भी तो हो सकता है रेट बढ़ा दिया। खैर मुझे कहानी क्यों सुना रहा हूँ मैं।
मैंने कहा था कि आईसीएआई ने डब्ल्यूएसीसी अलग से दिया है और रिस्क फ्री रेट अलग से दिया है। ठीक है, बताइए हमें प्रोजेक्ट कर अभी कर लेना चाहिए या वेट करना चाहिए? ठीक है, तो अभी क्या करें सर? प्रोजेक्ट अभी करें तो एनपीवी निकाल ले। सर अब तो क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल हो गया, हम खुद बना सकते हैं, मैं जानता हूँ खुद बना सकते हो, पर मैं अपनी ड्यूटी तो पूरी करूँ। ठीक है, तो पहला काम क्या करें सर? पहला काम करें if project install now, if project install, अगर अभी इंस्टॉल करें तो ओके, तो एनपीवी निकाल लेते equal to PVC minus PVCO. हर साल कितना आएगा भाई? सर हर साल आएगा इक्कीस लाख। सर इसको कैसे करोगे? लैक्स में कर लो क्या, इक्कीस lakh divided by discounting W A C C, okay W C C है ten percent minus two point five crore को लैक्स में, लैक्स में दो सौ पचास लाख। सर तो एनपीवी कितना आएगा? एनपीवी तो नेगेटिव आ गया चालीस लाख या फिर पॉइंट फोर जीरो करोड़। तो सर प्रोजेक्ट आज तो करना ही नहीं चाहिए। यस, तो सर एक साल का इंतजार ही करते ना, लेकिन अभी रुक जाओ, एक साल बाद भी लॉस हुआ तो करेंगे नहीं, बात खत्म। Okay, wait for one year. अगला ऑप्शन, अभी एनपीवी नेगेटिव है माइनस फोर्टी, एक साल बाद। सर सबसे पहला काम क्या हो? सबसे पहला काम होगा कि आप बाइनोमियल ट्री बना लीजिए, उससे क्वेश्चन आसान होता है। बाइनोमियल ट्री, तो वैसे तो मुझे क्या लिखना चाहिए मालूम है? मुझे लिखना चाहिए था 210 लाख या 2.1 करोड़, लेकिन अब मुझे लिखना पड़ेगा 250 मजबूरी है, प्रोजेक्ट में पैसा लग रहा है 250 लाख। फ्यूचर में कितना आ सकता है एक साल बाद? मैं लैक्स में कर रहा हूँ क्वेश्चन ताकि आसानी हो। सर या तो 35 लाख आ सकता है, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेते हैं, या तो 35 लाख आ सकता है, 35 डिवाइडेड बाय 10%, उस हिसाब से सर 350 लाख हो गया। इसको अच्छे से दिखा देना आप, इतना तो कर सकते हो यार, 350 लाख। या तो 12 लाख आ सकता है सर, 12 लाख डिवाइडेड बाय 10%, या तो 120 लाख आ सकता है। और एक साल बाद भी करोगे ना भाई इंस्टॉल तो पाँच सौ सॉरी दो सौ पचास लाख तो लगेगा लगेगा। यस 250 लाख ये हमारा क्या होगा, एक्सरसाइज प्राइस बोल सकते हैं। अभी तो बोलने का मतलब ही नहीं है, इंस्टीट्यूट ने इतनी गलती कर रखा है। ठीक है सर, तो अगर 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 350 लाख आता है तो एनपीवी निकल सकता है कि यस एनपीवी, एनपीवी एक साल बाद का है सर, 350 माइनस 250, एनपीवी कितना आ गया 100 लाख। और अगर सर ये हुआ तो एनपीवी जीरो होना चाहिए। दुख की बात ये है 120 माइनस 250, इंस्टीट्यूट ने नेगेटिव एनपीवी निकाल के रखा है। क्वेश्चन जहाँ से भी उठाया है पता नहीं कहाँ, माइनस एक सौ तीस। ठीक है, ठीक है सर। अभी क्या करना है सर, अभी पहला पॉइंट तो हो गया, अब क्या करते हैं, risk neutral probability. Point number two, risk neutral probability. पहले रिटर्न निकाल ले, return if cash inflow या present value of cash inflow, saving से भी लिख सकते हैं।
तो पचास लाख। तो सर रिटर्न हो गया फिर सौ पचास माइनस सौ पचास डिवाइडेड बाय पचास hundred forty percent. Return if PVCI relax नहीं one twenty sir, one two zero minus fifty divided by two fifty two hundred, तो फिफ्टी टू परसेंट नेगेटिव। ओके, तो अब हम निकाल रहे हैं probability sir forty P plus minus fifty two one minus free one minus P, और रिस्क फ्री दिया है क्या सर? आठ परसेंट दिया है रिस्क फ्री, आठ। तो सर फिर हो गया forty P plus minus minus fifty two plus P equal to eight ninety two P sixty P is point six five two. ठीक है, आंसर देखते हुए चलता हूँ कि कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो जाए मुझसे। तो sir point six five two आ गया और one minus point six five two, तो सर ये आ गया point three four eight, three four eight. अब एन पी वी निकाल लेते हैं, छोटा कर दूँ थोड़ा सा।
Sir NPV is hundred into point six five two, zero लिखता, आदत हो गई जीरो लिखने की, minus one three zero into point three four eight divided by one point zero eight. यहाँ वन पॉइंट जीरो एट लिया है क्योंकि रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी यूज कर रहे हैं। Hundred into point six five two M plus one three zero minus में two point three four eight plus M R C divided by one point zero eight. Answer आ eighteen point four eight lakhs. तो सर हमें क्या करना चाहिए? Wait is better to wait for one year. It to wait for one year to higher note कर लीजिए इसको पहले, फिर आगे चलते। और बहुत सारे बच्चे हैं कि ऑब्जेक्शन लेंगे, नहीं सर ऐसे होना चाहिए, नहीं सर ऐसे होना चाहिए। भाई मैं जानता हूँ कि इंस्टीट्यूट ने गलती किया, मैं कुछ नहीं कर सकता। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं ये गलत है सर, यहाँ जीरो होना चाहिए। भाई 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 मैं जानता हूँ, आप भी जानते हो कि गलत है, पर गलत होने से क्या होगा, करना तो ऐसे ही पड़ेगा ना। मैं बोलूँ चलो मेरे हिसाब से कर लो, आपने मेरे हिसाब से कर लिया, कॉन्सेप्चुअल सही है, पर जो पेपर चेक करेगा उसके पास यही सॉल्यूशन रहा मान लो तो काट देगा ना यार। मेरा ज्ञान अपनी जगह है, पास करना है, पास करना हो गया। तो ये क्वेश्चन था, और एक क्वेश्चन है आपके जो कैपिटल बजटिंग बुक है ना उसमें डाला था। सर ये क्वेश्चन AFM के मॉड्यूल में डाला है कि नहीं? तो जिन बच्चों को ये क्वेश्चन, क्योंकि ये AFM के मॉड्यूल में नहीं डला हुआ है, मॉड्यूल की मैं बात कर रहा हूँ जो ICAI ने इश्यू किया उसमें नहीं डला हुआ, चाहो तो छोड़ सकते, पर वो बच्चे जो मेरे रेगुलर क्लास के हैं उसको इसे करना पड़ेगा। सर ये क्वेश्चन है कहाँ का? ये क्वेश्चन ICAI का ही है, ऐसा नहीं है कि मैंने किसी और इंस्टीट्यूट का उठाकर डाल दिया। आईसी, ICAI का ही क्वेश्चन है। इसी जमाने में एस, एस एफ एम में कैपिटल बजटिंग हुआ करता था, माफा में। अच्छा सर, तब रियल ऑप्शन का क्वेश्चन डला हुआ था, रियल ऑप्शन का क्वेश्चन डला हुआ था। हालाँकि रियल ऑप्शन सिलेबस में नहीं था तो भी ये क्वेश्चन डाल दिया था, तब भी हम करवाते थे, ऐसा नहीं कि नहीं करवा तभी। और सर इस क्वेश्चन का वीडियो ऑलरेडी डला होगा, मेरे पुराना वीडियो चेक करोगे ना आप, कैपिटल बजटिंग का जो चैप्टर है उसमें ये वीडियो डला हुआ है एक जमाने पहले का, पता नहीं, पर चलो करते हैं। ओके, तो ये क्वेश्चन आ सकता है, भले ही मॉड्यूल में नहीं, पर रियल ऑप्शन का अच्छा क्वेश्चन है। पढ़े सर? यस, जल्दी करेंगे इस क्वेश्चन को। आ, जो मेरी बुक फॉलो कर रहा है उनका कैपिटल बजटिंग चैप्टर ओपन करोगे, कैपिटल बजटिंग में क्वेश्चन नंबर 28 मैंने छुड़वा रखा है, आप चिंता ना करो। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर आपने एक क्वेश्चन छुड़वा, जो भी क्वेश्चन छुड़वाया मुझे अच्छे से याद है, मैं वो पक्का करवाऊंगा। मुझे मालूम है एक एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू मुझे करवाना है। क्वेश्चन नंबर 28, तो रमेश, ओके, रमेश के पास प्लॉट ऑफ लैंड है, मतलब एक प्लॉट होगा on which he intend to construct apartment units for sale. तो जो प्लॉट है ना, प्लॉट, उस पे वो बिल्डिंग बनाना चाहता, फ्लैट्स, फ्लैट से बोलूं चलेगा ना, अपार्टमेंट बनाना चाहता है, ठीक है, अपार्टमेंट बनाना चाहता है। और कितने अपार्टमेंट बनाना चाहता वो खुद डिसाइड नहीं कर पा रहा। बोले यार हम 10 भी बना सकते हैं उस प्लॉट पर, या 15 भी बना सकते हैं, 10 भी बना सकते हैं, 15 भी बना सकते हैं। तो भाई खर्च कितना आएगा? नो डाउट 10 पे कम आएगा और 15 पे ज़्यादा आएगा। तो अगर बोले कॉस्ट, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट क्या लगेगा, बोले अगर हम 10 बनाएंगे तो 600 लैक्स लगेगा, और अगर हम 15 बनाएंगे तो 1025 लैक्स लगेगा। ज़्यादा बनाओगे तो ज़्यादा लगेगा। ओके, और अभी बनाकर अभी के अभी बेच दोगे, और अभी के अभी बेचोगे तो हर एक यूनिट 80 लाख रुपए में बिकेगा। और आपको ये डिसाइड करना है, पहला तो ये आज ही बनाना है, आज की मैं बात कर रहा हूं, एक साल बाद की नहीं, तो आज में ही दो डिसीजन हो गए, 10 बनाए कि 15 बनाए, जिसमें ज्यादा फायदा वो। अगर कोई मुझसे बोले कि आज कितना बनाना, तो मैं देख लूंगा ना भाई कितने का फायदा है। ठीक है, एक साल बाद the market price after a year for apartment unit will be depend upon the condition of market. If the market is buoyant, buoyant का मतलब बूम, अगर market is buoyant, each apartment 91 lakh का बिकेगा। मतलब यार इकोनॉमी की मैं बात करूँ, मार्केट की बात करूँ, बूम रहा तो 91 लाख का बिकेगा। और अगर स्लगिश रहा, स्लगिश रहा मतलब रेसेशन, तो बोले जो सेलिंग प्राइस है वो 75 लाख की। Okay, determine the current value of vacant plot of land. Sir ये क्या बोल रहा है? कुछ नहीं, इसके विषय में मैं समझाऊँगा। एनपीवी तो निकालना आता है ना। Should Ramesh start construction now, अभी बनाए या तो फिर लैंड को वैकेंट रखते हैं, एक साल का वेट करते हैं और एक साल बाद बनाते हैं। दिक्कत क्या है? तो डिसीजन भी बड़ी दिक्कत की बात है। पहले बात करते हैं कंस्ट्रक्ट नाउ, अभी बनाए कि एक साल बाद बनाए। तो अभी बनाते हैं तो कितना बनाए, 10 की 15। एक साल बाद बनाते हैं तो कितना बनाए, 10 की 15। और फिर उन दोनों में कंपेरिजन, कंपैरिजन करें अभी या एक साल बाद। क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन। डिस्काउंटिंग रेट कितना अच्छा क्वेश्चन है, डिस्काउंटिंग रेट दिया है 10%। और सर ये yearly rental per apartment unit is seven lakh, seven lakh है। एंड द रिस्क रेट, सर ये, अ, जो है बनाकर रेंट पर दे सकती है, क्या कहना चाहता वो, क्या कहना चाहता वो मैं आपको समझाता हूँ। कंस्ट्रक्शन जो है कॉस्ट वो सेम ही रहे, ठीक है भाई। सर ये अप, रेंटल की बात बताओगे, बताऊँगा ना, रुक तो जाओ अभी। ओके, तो पहला काम क्या, construct now, option number 1। इसको ऐसे ही कर लेते हैं, सिंपल है। अभी बनाकर बेचो ना भाई, दिक्कत। तो सर कितने बना सकते हैं अपार्टमेंट, या तो 10 या तो 15। अभी भी बनाना तो अभी भी डिसाइड करना कि 10 बनाए कि 15। ओके, तो सर सेल्स कितना, अभी कितने का बिक रहा है अपार्टमेंट? सर अभी बना के बेच दो, 80 लाख रुपए मिलेगा, ठीक है। 80 इंटू दस, तो सर 800 लाख रुपए। और अगर 15 बनाकर बेचोगे अभी तो 15 इंटू दस पंद्रह सौ लाख, पर बनाने का खर्चा भी आएगा। कॉस्ट वन ज़ीरो था यार लिखा छः सौ लाख है, दस बनाने का खर्चा छः सौ लाख, छः सौ लाख। और अगर पंद्रह अपार्टमेंट बनाते हैं तो वन टू फाइव लैक्स। इन दोनों में से देखते हैं अभी क्या एनपीवी निकाल, एनपीवी बोल सकते हैं कि हाँ एनपीवी बोल सकते हैं सर। यहाँ दो सौ का प्रॉफिट, प्रॉफिट बोलो ना सर, क्या एनपीवी बोल रहे हैं सीधा सीधा, ये कहाँ आपको प्रेजेंट वैल्यू दिख रहा है, सीधा प्रॉफिट बोल सकते हैं। प्रॉफिट सर यहाँ प्रॉफिट दो सौ लाख का है और यहाँ प्रॉफिट कितना फोर सेवेंटी फाइव कहना यार, ये गलत है सर। सर अस्सी लाख का एक है और पंद्रह बेचोगे तो बारह सौ हुआ सर, ये बारह सौ माइनस वन टू फाइव, उस हिसाब से एक सौ पचास। तो अभी बनाना है तो क्या अच्छा है सर, दस बनाओ। If construct now it is better to construct ten apartment, profit दो सौ लाख। अगर अभी बनाना है तो भाई दस बनाइए, दो सौ लाख का प्रॉफिट है। यहां तक तो सर बात समझ में आती। अब एक बात और है यार, यस अब सुनना ध्यान से, प्लॉट किसका है सर? प्लॉट तो आप ही का है। यस प्लॉट मेरा है और इस पे मैं बिल्डिंग खड़ा कर रहा हूँ, ओके। और बेचूं तो मुझे कितने का फायदा है सर? दो सौ लाख का। अपार्टमेंट बनाकर बेचूं तो दो सौ लाख का फायदा है। मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूँ, अगर मैं कहूँ यार अपार्टमेंट बनाकर नहीं बेचूं, मेरे पास जो लैंड है उसको ही बेच दूं, तो बता सकते हो कम से कम कितने में बेचूँगा? अभी क्वेश्चन क्या है सुनना ध्यान से। अपार्टमेंट बनाकर बेच रहा हूँ तो मुझे 200 लाख का फायदा है, बनाना है बेचना है। मैं बोलता हूँ नहीं बनाते ना यार, ये जो है ना ये लैंड इसी को बेच देते। तो सर कम से कम यार जितना बनाकर बेचोगे तो 200 का फायदा, आप मत बनाओ, आप ऐसे ही बेचो तो भी लैंड का तो 200 लाख रुपए तो मिलना चाहिए। एग्जैक्टली यही तो है मेरे लैंड का वैल्यू 200 लाख। अच्छा सर यस, एक्चुअल में जो प्रॉफिट है वही तो मेरे लैंड का वैल्यू आएगा। कॉन्सेप्चुअल आपको पता है। Determine the current value of vacant plant, तो current value of vacant plot कितना आएगा? 200 लाख। अभी अभी पर अभी एक साल वेट करके तो देखते हैं। यस, तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, कंस्ट्रक्ट आफ्टर 1 ईयर, ये इंपॉर्टेंट है। Option number 2, construct. Sir एक साल बाद बनाए तो क्या होगा? अब इसमें भी दिक्कत है, हमें देखना पड़ेगा अलग-अलग सिनारियो के हिसाब से। सिनारियो 2 है सर, ऐसे बना ले कि हाँ बना लो बेटे, काम आएगा। ओके सर, क्या क्या सिनारियो है? पहला सर, पहला सिनारियो है उसने बोला था बोयंट, और दूसरा क्या बताया स्लगिश। सर हम वो नहीं लिख सकते कि रेसेशन बूम लिख सकते हो, क्या फर्क, अंग्रेजी आप देख लेना। ओके सर, अगर बोयंट है तो जो अपार्टमेंट है वो कितने का बिकेगा? 91 लाख या तो 75 या तो 91 75। ओके, और या तो 10 भी बना सकते हो, 15 भी बना सकते हो, 10 भी बना सकते हो और 15 भी बना सकते हो। ठीक है, अब सेल्स देख लें। सेल्स 91 के हिसाब से सर 910 लाख भी आ सकता है।
सर वन थ्री सिक्स फाइव भी आ सकता सर साढ़े सात सौ भी आ सकता है, या वन वन टू फाइव भी आ सकता है। ठीक है, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट और कॉस्ट में कोई चेंज नहीं होगा। दस के लिए लगेगा छः सौ और पंद्रह के लिए एक हज़ार पच्चीस। तो उस हिसाब से नौ सौ दो माइनस छः सौ, सर तीन सौ दस का प्रॉफिट। तो one three six five minus one zero two five, चालीस का प्रॉफिट। सात सौ पचास माइनस छः सौ, तो पचास का profit. One one two five minus two five, सौ का प्रॉफिट। इट मीन्स हर चीज़ में प्रॉफिट है। बस मुझे इतना बताओ, अगर मार्केट बॉयंट, अगर हमें ऐसा लग रहा है इकोनॉमिक बूम, तो कितना फ्लैट बनाएंगे? सर पंद्रह बनाएंगे। अगर स्लगिश है तो सर दस बनाएंगे। सिंपल सी बात है। इट मीन्स हमारे लिए काम की चीज़ क्या है? हमारे लिए काम की चीज़ है इन दोनों में से डिसाइड किया हो गया कि इस सिनारियो में कितना और इस सिनारियो में कितना। सर इसको लिखेंगे कि हाँ लिखेंगे। सर ये क्वेश्चन तो बहुत बड़ा है। हाँ ना बेटे, आया हुआ है। अगर मार्केट है कितना बनाएंगे अपार्टमेंट, पैसा कितना आएगा? पैसा सर फिफ्टीन इंटू तो सीधा तीन सौ चालीस लिख सकते हैं कि लिख सकते हैं सर, सीधा तीन सौ चालीस लिख लेते हैं, तो चालीस का प्रॉफिट। और अगर स्लगिश बना, स्लगिश सिनारियो, तो सर दस अपार्टमेंट ही बनाएंगे। और स्लगिश में कितना? तो पचास का प्रॉफिट।
बाप रे सर, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी इसकी है, वही तो निकालना है, बस वही बचा हुआ है। एक बार प्रोबेबिलिटी निकली, डिस्काउंटिंग किया, आंसर आ गया, खत्म बात। पर प्रोबेबिलिटी निकालना पड़ेगा। तो सर ठीक है, प्रोबेबिलिटी निकाले। अभी प्राइस कितना है सर? 80 लाख रुपए करंट मार्केट प्राइस। ओके सर, वो रेंट का क्या करना, करेंगे करेंगे, रुक जाओ। अब मैं बना रहा हूँ बाइनोमियल ट्री, मतलब मुझे क्या निकालना, मुझे निकालना रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। ये बताओ कि अभी प्राइस कितना है सर? अभी प्राइस है 80 लाख। फ्यूचर में क्या हो सकता है? फ्यूचर में अब सुनना, फ्यूचर में या तो फ्लैट का प्राइस क्या हो सकता है सर? फ्यूचर में फ्लैट का प्राइस हो सकता है 91 और 75। मैं एक ही फ्लैट का ले रहा हूँ, या तो ये हो सकता है या तो ये हो। ओके, अब एक बात, बस एक आखिरी बात बची हुई, खत्म, फिर तो यूँ हो जाएगा। <clears throat> सवाल ये है कि क्या शब्द लिखा, the yearly rental per apartment unit is rupees seven lakh. क्या है मतलब इसका? मतलब है कि अगर मैं आज बना लेता हूं, याद करो मैं वो याद दिलाता हूं आपको, डिवि-, एक आया था, अ, क्वेश्चन डिविडेंड वाला, मतलब ऑप्शन में डिविडेंड था, डिविडेंड, डिविडेंड पेइंग स्टॉक। उसमें क्या होता था, उसमें हम ये कहते थे मान लो आज ही हम शेयर खरीद लेते हैं, हालाँकि शेयर खरीदना नहीं है, मान लो अगर हम आज ही शेयर खरीद लेते हैं तो एक साल बाद शेयर कितने का बिकेगा और उस शेयर पे डिविडेंड भी तो मिलेगा। सर ऑप्शन में तो डिविडेंड नहीं मिलता है, ऑप्शन में नहीं मिलता, लेकिन प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए तो उसका यूज करना ही पड़ेगा। मैं भी वही कर रहा हूं, मान लो मैं आज ही, मान लो मैं आज ही अपार्टमेंट बना लेता हूं तो, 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 तो मुझे 91 लाख मिलेगा एक साल बाद। शेयर का प्राइस क्या हो सकता है? 90, ये मान लो शेयर ही है यार, 91 भी हो सकता है, 75 भी हो सकता है, लेकिन डिविडेंड भी तो मिलेगा, वो भी तो रिटर्न है। यस सर, मतलब सर 7 लाख रुपए रेंट का भी आ सकता है और यहाँ भी 7 लाख रेंट का भी आ सकता है। याद करो ऐसा करवाया हूं मैंने सर, पर बना कहाँ रहे हो? बना नहीं रहे हो, मैं कह रहा हूं कि अगर बना लेते तो, वही तो हमने वही एजम्पशन लेकर तो हमने रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी निकाला था डिविडेंड पेइंग स्टॉक में।
ओके सर, अल्टरनेटिव क्या कर सकते हो, 7 लाख का प्रेजेंट वैल्यू इससे माइनस कर दीजिए, वो करेंगे नहीं हम लोग। मतलब सर हम यहाँ टोटल मिलाकर रिटर्न निकालने के लिए यहाँ कितना लेना पड़ेगा, रिटर्न तो आप निकाल सकते हो, अगर इसके लिए रिटर्न, इसके लिए रिटर्न। अच्छा वो 7 लाख का ऐसे यूज था, हाँ भाई हाँ। मान लो आज ही हम शेयर खरीद लेते तो फ्यूचर में 91 का ये मिलता और 7 लाख का डिविडेंड मिलता, तो बताओ ये प्रोबेबिलिटी रिटर्न कितना। मैं क्या निकालने जा रहा हूँ, risk neutral probability. Risk neutral probability. Sir ये क्वेश्चन ज़्यादा मुश्किल है, हाँ मैं जानबूझ के डाला हूँ, एक ये वाला क्वेश्चन और एक गोल्ड माइन वाला क्वेश्चन डाल के रखा हूँ। माइन अभी ओपन करे या फिर थोड़ा सा रुक के ओपन करे, याद है कैपिटल बजटिंग में करवाया हूँ मैंने। सर हम तो यूट्यूब वाले बच्चे हैं, तो बेटे यूट्यूब में भी कैपिटल बजटिंग डाला हुआ पूरा। रिटर्न इफ मार्केट तो सर 91 प्लस 7 या 91 plus 7 minus 80 divided by 80, 200. If market is sluggish, sir 75 <clears throat> plus 7 minus 80 divided by 80, 91 plus 7 minus 80 divided by 80 into 100, 22.5.
Twenty five plus seven minus eight divided by eight minus two point five नहीं आ रही है तो positive two minus eighty divided by eighty into ये भी प्लस में आ रहा है टू पॉइंट फाइव देखना पड़ेगा। गड़बड़ तो मेरे ख्याल से नहीं। Okay twenty two point five P plus two point five minus P then twenty five P plus two point five minus five P ten. तो ये दोनों मिलाकर ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव तो ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा ना यार। फाइव पी और ये उधर जाके माइनस हो जाएगा। One point five P is equal point five five point three zero. Sir एक बार चेक कर लोगे क्या? ओके। हाँ जी सही है, टेंशन वाली बात नहीं। तो सर अब क्या होगा, क्या होगा? ये तो निकल गया, कौन सा रिटर्न निकला सर? पॉइंट पॉइंट और पॉइंट वन ये निकला। तो सर इसी से कर ले। अब इसका नहीं, मुझे बस प्रोबेबिलिटी पता करना था, प्रोबेबिलिटी पता लग गया, इधर पॉइंट थ्री इधर पॉइंट सेवन, अब काम हो जाएगा। इसके लिए प्रोबेबिलिटी पता लग गया। तो अब क्या निकालोगे? एनपीवी। सर तीन सौ चालीस टू पॉइंट थ्री। सर इधर तो जीरो होता था ना, मैंने कहा इधर नेगेटिव हो सकता है, नेगेटिव सॉरी नेगेटिव नहीं हो सकता, बात समझने की कोशिश करना। यहाँ बच्चे बोलते कि सर जीरो हो, पॉजिटिव हो सकता है, माइनस नहीं हो सकता, बस मैंने ये कहा था। बाइनोमियल ट्री किया है, टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल, तो ऐसी बात नहीं करोगे आप। एक सौ पचास into point seven, okay, divided by one point one zero.
आंसर आ गया one eighty eight point, yes, one eighty eight point one eight lakhs. तो sir construct now is better, yes, बस लिख ले, due to the higher NPV that is 200 lakh and value of plot, जो वेकेंट प्लॉट है उसका value is rupees two, two hundred lakhs. बेचेंगे तो कम से कम 200 लाख मिलेगा तो बेचेंगे, नहीं तो अपार्टमेंट बनाकर बेच देंगे भाई। ठीक है जी, तो ये क्वेश्चन था। हाँ सर इसको छोड़ सकते हो, छोड़ सकते हो, आपकी मर्जी, AFM मॉड्यूल में नहीं है। इसके बाद और एक क्वेश्चन है, अ, जो कि कमोडिटी ऑप्शन का क्वेश्चन है, वो पहले से है, उसको मैंने इसलिए रोक के रखा था क्योंकि उसमें प्रोबेबिलिटी भी ऐसे ही निकाला है। तो वो क्वेश्चन है, उसके बाद क्लास ओवर हो जाएगी। इसके बाद बीएसएम बचा हुआ है, ठीक है, तो बीएसएम इस क्लास के बाद अगली क्लास में बीएसएम हो जाएगा, बस इतना ही था। ठीक है जी, तो वो क्वेश्चन देख लेते हैं। एक क्वेश्चन है, हालाँकि ये क्वेश्चन रियल ऑप्शन का नहीं है, पर ये क्वेश्चन छोटा हुआ था डेरिवेटिव का, अ, ऑप्शन का ही है, कमोडिटी ऑप्शन का। मुझे ऐसा लगा था कि रियल ऑप्शन से करवाऊँगा तो ज़्यादा समझ में आएगा, और सीरियसली वैसा ही है, इसलिए छोड़ रखा था। देखिए सर क्वेश्चन को, यस, ऐसा है नहीं है कि यार मेरी ज़रूरत है, बिना मेरी, बिना मेरे भी ये क्वेश्चन आपसे हो सकता है। देखते हैं क्वेश्चन। तो डेरिवेटिव टॉपिक है हमारी बुक का, पेज नंबर 104 में मिलेगा, पेज नंबर 104। ओके सर, एक बार देख लेते हैं कि क्वेश्चन में लिखा क्या हुआ। कॉल ऑप्शन, ठीक है, कॉल ऑप्शन, एक्सरसाइज प्राइस दिया है 26,000, किसका दिया है? गोल्ड का। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक्सरसाइज प्राइस है 26, 10 ग्राम का रेट है। तो पीरियड कितना दिया है? पीरियड दिया 3 मंथ, तो टाइम हो गया हमारा ठीक है। और बोले प्रीमियम है वन जीरो वन जीरो, ठीक है भाई, प्रीमियम दे दिया है sir, yes premium one zero premium दिया हुआ है। It is expected that three month में जो स्पॉट प्राइस दिख रहा है वो ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड भी हो सकता है, ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड भी हो सकता है। समस्या क्या है मालूम है? आज का प्राइस क्या है भाई सर? ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड क्या है? ये आज का प्राइस है, ये आज का प्राइस नहीं है, ये है एक्सरसाइज प्राइस। और तीन महीने बाद जो आज का प्राइस होगा, आज का प्राइस नहीं दिया है, वो बोले ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड भी हो सकता है, ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड भी हो सकता है। इससे हमको समझ में आएगा कि वैल्यू निकालने के लिए बोलेगा और दो पॉसिबल प्राइस है। क्या पढ़ा था हमने वैल्यू निकालने में? हमने कहा था सर वैल्यू निकालने के तीन तरीके हैं, या तो पुट कॉल पैरिटी यूज करेंगे, या तो बाइनोमियल यूज करेंगे, या तो बीएसएम यूज करेंगे। अगर दो पॉसिबल प्राइस दिया है तो बाइनोमियल ही यूज होगा। यस, बाइनोमियल मॉडल है एट प्रेजेंट। पर आज का प्राइस क्या होगा ये नहीं मालूम, लेकिन एक शब्द लिखा है, एक लाइन लिखा है, at present this option is at the money, this is most important line. ये जो ऑप्शन है वो एट द मनी है। कुछ याद आया एट द मनी क्या होता था? यस सर, एटीएम। एटीएम में क्या होता था सर? एटीएम में एक्सरसाइज प्राइस और करंट मार्केट प्राइस इक्वल होता था। It means वो सीधा बता सकता था कि करंट मार्केट प्राइस भी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड है, पर नहीं बताया, वो नॉलेज चेक कर रहा है। ओके सर, तो यार करंट मार्केट प्राइस जो दिया है वो भी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड है और ठीक तीन महीने बाद ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड भी हो सकता है, ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड भी। और rate of interest with simple compounding, simple की कंपाउंडिंग, खैर नॉर्मल लेना, कितना दिया है? ट्वेल्व परसेंट पर एनम, तो तीन महीने का थ्री परसेंट, तो लिख लीजिए ना, तीन महीने का तीन परसेंट। क्या प्रीमियम जो वन जीरो वन जीरो देने वाले हो, जो मांगा जा रहा है, क्या वो जस्टिफाइड है? मतलब क्या पूछ रहा है वो? ये पूछ रहा है कि आप वैल्यू निकालिए, वैल्यू मतलब वैल्यू ऑफ ऑप्शन मतलब प्रीमियम कितना होना चाहिए, शुड बी, और देखिए कि वो अंडर प्राइस है कि ओवर प्राइस है, वैसे आपको कमेंट करना। सर ये तो हो जाएगा, हो जाएगा सर, प्लीज होमवर्क, होमवर्क नहीं है, होमवर्क नहीं। तो सर बाइनोमियल में भी बड़े सारे ऑप्शन तरीके थे। एक तो था हमारा रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी, एक तो था डेल्टा हेजिंग, एक मिस्टर दयाल वाला क्वेश्चन था, और एक था रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो जो आपने जिसका क्वेश्चन ही नहीं। तो सर इंस्टीट्यूट ने इसको किससे कर रखा? दोनों अल्टरनेटिव से।
रिस्क न्यूट्रल से भी कर रखा है, डेल्टा से भी कर रखा है और दोनों ही मैं करवाऊँगा। सर दोनों अल्टरनेटिव की क्या जरूरत है? रिस्क न्यूट्रल बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है, पर दोनों अल्टरनेटिव से मैं करवाऊँगा। क्यों करवाऊँगा उसकी वजह मैं भी बता दूँगा। तो सर हम एग्जाम में भी दोनों करके आएगी कि नहीं? एग्जाम में कोई भी एक अल्टरनेटिव से कर लोगे। ओके, तो सर सबसे पहले हम किससे कर रहे हैं, क्योंकि बाइनोमियल का क्वेश्चन है, रिस्क न्यूट्रल बेस्ट, तो alternative one risk neutral, risk neutral से कर रहा हूँ। स्टार्ट करें। सर सबसे पहले क्या होता था, सबसे पहला काम है बाइनोमियल ट्री बनाते। ओके, सबसे पहला काम है बाइनोमियल ट्री, इसके बिना काम नहीं। और बाइनोमियल ट्री कैसे बनाते थे याद है सर? बाइनोमियल आज प्राइस कितना है? Twenty six thousand. ठीक तीन महीने बाद क्या हो सकता है? दो पॉसिबल प्राइस है। यस, कितना कितना हो सकता है सर? ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड और twenty four seven hundred. Okay, option कौन सा है? कॉल, मतलब एक्सरसाइज प्राइस कितना दिया है? ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, इससे ऊपर होगा तो एक्सरसाइज पे ऑफ निकाल ले। यस, एक तो ले लेते हैं सी यू और C D, C U C D, twenty seven three hundred minus twenty six thousand तो थर्टीन हंड्रेड कॉल एक्सरसाइज होगा और कम हो गई कॉल। ठीक है, अब इसके बाद क्या है, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी खत्म कर देगा। रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी, अब यार रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी सर आपने बताया एक रिटर्न के हिसाब से भी कर सकते हो और एक जो हम पहले करते थे बाइनोमियल में रिस्क न्यूट्रल में, जब भी स्टॉक शेयर्स की बात होती थी तो सर हम लोग क्या करते थे, सी यू हम करते कैसे थे, R minus D U minus D, याद है ऐसा वाला फॉर्मूला? यस। तो यहाँ किससे करेंगे, स्टॉक शेयर्स के अलावा चाहे रियल Option हो चाहे कमोडिटी Option हो, इंस्टीट्यूट ने परसेंटेज रिटर्न के हिसाब से किया तो हम भी रिटर्न के हिसाब से कर लेंगे। यस, तो पहले रिटर्न निकाल ले, समझा चुका हूँ ना मैं, ये रिटर्न के हिसाब से होगा। एक बात अच्छे से समझ लो, जहाँ शेयर्स की बात है वहाँ R minus D U minus D वाला फॉर्मूला लगा लेना। जहाँ शेयर्स की बात नहीं है, जहाँ रियल Option का क्वेश्चन है, और जहाँ, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन रुकवाया था, जहाँ कमोडिटी फ्यूचर है, कमोडिटी Option है, वो आर माइनस डी से नहीं कर रहा, वो रिटर्न के हिसाब से कैलकुलेट कर रहा है, तो हम भी कर लेंगे सर, आंसर, आंसर एक ही आएगा। ठीक है सर, हम लोग तैयार हैं। तो सर are तो हमको मालूम है, अब रिटर्न if price goes up तो sir twenty seven three hundred minus twenty six thousand divided by twenty six thousand two hundred, काम हो जाएगा आराम से। यस सर, एक बार देख लूँ आईसीएआई कैसे किया है। हाँ, रिटर्न के हिसाब से ही काम किया, वैसे ही करना यार, वैसे ही करना। सिर्फ सर याद कैसे रहेगा, याद करना पड़ेगा। स्टॉक्स है तो आर माइनस डी से, और स्टॉक के अलावा चाहे रियल Option चाहिए हो तो रिटर्न के हिसाब। तो twenty seven three hundred minus twenty six thousand divided by twenty six thousand into hundred, sir five percent. Okay, return if price goes down तो twenty four seven hundred minus twenty six thousand divided by twenty six thousand into hundred, percentage निकालो, नेगेटिव रिटर्न आएगा तो फाइव परसेंट नेगेटिव माइनस, ठीक है। प्रोबेबिलिटी निकाल लूँ एक बार, प्रोबेबिलिटी इसकी निकलेगी, यस, तो sir five two P plus minus five One minus P is equal to three, three क्या है परसेंटेज? ओके, तो sir five P plus minus minus five minus minus plus plus five P equal to three, ठीक है। तो फाइव और फाइव पी प्लस हो जाएगा टेन पी और ये उधर जाके प्लस हो जाएगा एट, तो P is equal to eight by ten, two point, that's it, खत्म का। थोड़ा छोटा कर रहा हूँ, दिख रहा होगा। तो सर यहाँ जाएगा पॉइंट एट और यहाँ जाएगा पॉइंट टू। ओके, लास्ट वाला काम कर ले, यहीं लिख लूँ क्या? Third value of call P zero is thirteen hundred two point eight zero into point two divided by one point thirteen hundred into point eight divided by one point zero three, answer आ गया one one zero nine point seven zero. तो राउंडेड ऑफ करके कर लूँगा रुपीज़ वन जीरो वन जीरो। क्या कॉल ऑप्शन का प्रीमियम एक्चुअल में क्या है? सर कॉल ऑप्शन का प्रीमियम एक्चुअल में है वन जीरो वन जीरो और हमारा वैल्यू कितना निकला one zero, this is actual premium और ये वन जीरो। तो क्या कॉल ऑप्शन जस्टिफाइड है? यस, जो कॉल ऑप्शन का प्रीमियम आप दे रहे हो दे सकते हो, जस्टिफाइबल है, क्योंकि वैल्यू भी कितनी आई one zero one zero. Option over price है कि अंडर प्राइस है कि करेक्टली प्राइस है? करेक्टली प्राइस्ड है, खत्म कहानी। तो लिख ले, यस यही लिख लेते। Since option is correctly priced, hence premium for the option is justified, premium is justified, that's it. ठीक है सर। तो यार दो अल्टरनेटिव, एक अल्टरनेटिव उन्होंने ऐसे कर रखा, रिस्क न्यूट्रल से काम कर रखा। दूसरा उसने क्या किया, delta hedging. Sir delta hedging हमको याद नहीं है और अगर एग्जाम में भी आएगा तो हम पक्का नहीं करेंगे, पक्का नहीं करेंगे, मैं जानता हूँ पक्का नहीं करोगे, इससे भी कर लोगे हो जाएगा। पर हमारे इंस्टीट्यूट ने और एक तरीके से कर रखा है जिसको बोला है उसने डेल्टा हेजिंग से। सर हम भी डेल्टा हेजिंग से कर रहे हैं कि यस, वो मेरी ड्यूटी है करवाने की, मैं करूँगा। तो सर डेल्टा हेजिंग का नाम उसने क्या लिखा, अब सुनोगे, सुनोगे बच्चों, सुनोगे ध्यान से। डेल्टा हेजिंग का नाम उन्होंने लिखा है बाइनोमियल मॉडल। हाँ, ऐसा क्यों करवा रहा हूं मैं, करवा रहा हूं तो point number two, alternative two, binomial delta है। सर आपने हमें बताया था कि अगर शब्द आता है बाइनोमियल मॉडल तो तीनों में से किसी भी तरीके से कर सकते, रिस्क न्यूट्रल से भी, डेल्टा हेजिंग से भी, रेप्लिकेटिंग से। और सबसे आसान हमको पड़ता है रिस्क न्यूट्रल, तो हम उसी से। यस। तो सर आप यहाँ बाइनोमियल मॉडल क्यों लिख रहे हो, आपको लिखना चाहिए डेल्टा हेजिंग। एक्चुअल में दिक्कत क्या है, अब सुनो, अब अब इंपॉर्टेंट है सिर्फ इस अटेम्प्ट के बाद से, मतलब मैं क्या कहना चाहता हूँ, मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ नवंबर तेईस में जो पेपर आया है, ओके, तो नवंबर तेईस में जो पेपर आया ना उसमें एक समस्या है, उसमें एक क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन मैं करवाऊंगा आपसे। उसने ऐसे ही क्वेश्चन था, सेम क्वेश्चन था, हालांकि वो स्टॉक का था, उसमें लिखा था कैलकुलेट वैल्यू ऑफ ऑप्शन, ठीक है, on the basis of risk neutral probability approach, ठीक है, on the basis of binomial model.
अब बच्चों का दिमाग घूम गया, सिर्फ बाइनोमियल के अंदर ही तो रिस्क न्यूट्रल होता है, बाइनोमियल के अंदर ही तो डेल्टा हेजिंग होता है। अब बोल रहा है कि calculate value of option as per risk neutral model, वो तो हम कर लेंगे। और फिर लिखा एज पर बाइनोमियल मॉडल, अब क्या करें, क्योंकि मैंने ही आपको बता रखा कि बाइनोमियल आएगा तो रिस्क न्यूट्रल से करना, लेकिन यार एग्जाम में दो पूछ लिया तो क्या करोगे, तो फिर आपके पास ऑप्शन ही नहीं बचा है। अगर कोई भी समझदार बच्चा होता तो वो रिस्क न्यूट्रल से तो पक्का करता, मतलब सर हमको, अ, आठ नंबर का क्वेश्चन चार नंबर तो पक्का मिलता। अब दूसरे पॉइंट में उसने बाइनोमियल पूछ लिया, करे तो क्या करे, तो भाई बाइनोमियल में तीन है, तीन में से एक मॉडल और चिपका देते और करते तो क्या करते, डेल्टा हेजिंग और रेप्लिकेटिंग तो है ही नहीं है, तो डेल्टा हेजिंग से और कर देते, दिक्कत क्या होती। मतलब सर अगर क्वेश्चन में बाइनोमियल मॉडल पूछेगा नहीं, अगर बाइनोमियल सिर्फ बाइनोमियल आ रहा तो मैं रिस्क न्यूट्रल करूँ, दैट्स इट। पर क्वेश्चन में रिस्क न्यूट्रल अलग से पूछा, बाइनोमियल अलग से पूछा, एक ही क्वेश्चन में दो दो चीज पूछा, तो डेल्टा हेजिंग भी करके आ जाना, इसलिए मैं ये करवा रहा हूँ। ओके, तो हम किससे कर रहे हैं, बाइनोमियल मॉडल, मतलब डेल्टा हेजिंग। तो सर इसमें क्या करते थे, इसमें पहले तो बाइनोमियल ट्री बनाते थे, पर चूँकि हमारा बन चुका है तो मैं सीधा स्टेप्स में जा रहा हूँ। First delta of call, sir ये याद नहीं है डेल्टा ऑफ कॉल क्या होता है, कोई बात नहीं याद आ जाएगा। डेल्टा ऑफ कॉल क्या होता है, डेल्टा का मतलब क्या होता था यार, प्राइस के चेंज होने से ऑप्शन में क्या चेंज हो रहा है, प्राइस के चेंज होने से ऑप्शन में क्या चेंज हो रहा है, मतलब C U minus C D और ये एस वन, इसको एस वन और एस टू नाम दूँगा, इसको सी वन और सी ना सी टू नाम दूँगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं होनी। ओके, तो delta is equal to C one minus C two और S one minus S two, सत्ताईस तीन सौ माइनस चौबीस नहीं, पहले तेरह सौ माइनस जीरो, तीन हंड्रेड माइनस जीरो डिवाइडेड सत्ताईस तीन सौ माइनस चौबीस सात सौ, सत्ताईस तीन सौ माइनस चौबीस हज़ार सात सौ छब्बीस सौ मतलब पॉइंट फाइव। आंसर क्या गया? पॉइंट फाइव। एक सेकंड चल रहा फाइव। ठीक है सर, इसका मतलब क्या था? इसका मतलब वही है जो हमने इसमें किया था, अ, मिस्टर दयाल वाले क्वेश्चन। स्ट्रेटजी क्या बनेगी? राइट ही होगा, मैंने बताया था, write one call and buy. Point five share हो नहीं सकता यहाँ, क्योंकि शेयर तो है नहीं है, तो गोल्ड है, तो गोल्ड कितना है सर? गोल्ड टोटल क्वांटिटी का प्राइस दे रखा है, ये दस ग्राम का रेट दे रखा है, तो क्या करेंगे? पॉइंट फाइव, आधा ग्राम खरीदेंगे, दस ग्राम मतलब पाँच ग्राम गोल्ड खरीदेंगे। ठीक है, आधा शेयर खरीदते थे ना, बाय फाइव ग्राम, ग्राम का स्पेलिंग गलत है, गोल्ड टुडे। ओके, इसके बाद क्या निकालते थे? इसके बाद निकालते थे cash inflow on maturity. Point number cash inflow on maturity. Sir ये ना डेल्टा हेजिंग थोड़ा सा मुश्किल है। यस मुश्किल है, मैं जानता हूँ। अगर प्राइस क्या हो जाए सर, अगर प्राइस हो जाए ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड तो बताओ पैसा कितना आएगा, या प्राइस हो जाए ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड। सबसे पहले कॉल हमने राइट किया तो कॉल एक्सरसाइज और लैप्स। सर कॉल ट्वेंटी सेवन थ्री hundred पे एक्सरसाइज हो जाएगा और हमें कितना देना पड़ेगा? थर्टीन हंड्रेड हमारी जेब से जाएगा और प्राइस कम हो गया तो कॉल लैप्स हो जाएगा, हमारा टेंशन खत्म। ओके सर, और क्या करोगे? जो गोल्ड खरीदा है उसको क्या करोगे? सेल गोल्ड, गोल्ड बेच देंगे और बेचोगे तो कितने का बिकेगा सर? यहाँ ट्वेंटी सेवन थ्री हंड्रेड पर हमारे पास पाँच ग्राम गोल्ड है, ये दस ग्राम का रेट है, पॉइंट फाइव।
तो तेरह हज़ार छः सौ पचास मिलेगा। और अगर रेट चौबीस सात सौ हो गया तो भाई कम में बेचना पड़ेगा, बारह हज़ार तीन सौ पचास का बिकेगा। ठीक है, किया हुआ है ये मत बोलना, जहाँ भी दिक्कत हो डेल्टा हेजिंग के कॉन्सेप्ट देख लीजिएगा। तो सर ये टोटल कितना आ जाएगा cash inflow on maturity? Sir यहाँ बारह तीन सौ पचास आएगा और यहाँ भी बारह हज़ार तीन सौ, तीन महीने बाद आएगा कैश इनफ्लो। अब क्या निकाल लेंगे सर? वैल्यू ऑफ कॉल। अब मैं आपको याद दिला रहा हूँ क्या करते हैं। सर गोल्ड तो आज खरीदना पड़ेगा ना यार, यस, एस जीरो आज गोल्ड खरीदना पड़ेगा, यस, पर कितना खरीदना पड़ेगा? Into delta, delta of call, याद है? हाँ सर हमें तो आधा तोला ही खरीदना है ना यार, पाँच ग्राम ही खरीदना है आज के रेट पे, यस। और ये पैसा कब मिलेगा सर? ये तो मैच्योरिटी पे मिलेगा, इसका प्रेजेंट वैल्यू। तो cash inflow divided by one plus R. और ये जो फॉर्मूला बनता था ये किसका बनता था? सी जीरो का, याद होगा शायद। तो सर एस जीरो कितना है? S zero twenty six thousand. तो सर ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड और गोल्ड खरीदेंगे हम पाँच ग्राम आधा तोला, और जो फ्यूचर में पैसा आएगा माइनस कितना आएगा? बारह हज़ार तीन सौ पचास, और इसका क्या करेंगे? Present value. Okay, तो हमें एक्स्ट्रा जो पैसा लगेगा वो हम प्रीमियम के रूप में वसूल कर लेंगे सामने वाले से। तो सर बारह हज़ार तीन सौ पचास divided by one point zero three minus thirteen, तो वन ज़ीरो उतना ही आएगा, वन ज़ीरो। हालांकि इस अल्टरनेटिव की ज़रूरत नहीं थी, पर वही मुझे समझाना था तो मैंने समझा दिया कि यार इस अल्टरनेटिव से भी कर रखा है आईसी।
ठीक है सर, हमारे लिए रिस्क न्यूट्रल कर सकते हैं कि इस क्वेश्चन में हंड्रेड परसेंट आप रिस्क न्यूट्रल से कीजिए, डेल्टा हेजिंग की जरूरत नहीं है। बस ये समझाने के लिए कि अगर किसी क्वेश्चन में, चाहे वो स्टॉक का क्वेश्चन क्यों ना, उसमें रिस्क न्यूट्रल भी मांग लिया और बाइनोमियल भी मांग लिया तो डरने वाली बात नहीं है। बाइनोमियल की भी दो तीन अप्रोच है, तो दो अप्रोच कोई भी लगा दोगे आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, खत्म कर रहा है इस बात को। और मेरे ख्याल से इसके अलावा और कुछ रह गया है क्या? बाइनोमियल वाला काम रियल ऑप्शन ही चल रहा था, बाइनोमियल वाला काम खत्म हो चुका है। अब एक आध दो क्लास थियरी की वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ नेक्स्ट क्लास में।